आप लोग देख रहे हैं टेक्निकल न्यूज चैनल और मतियत प्रसाद आप लोगों का एक बाद फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तो हमारे देख में आज कल चल रहा है ट्रेट खासकर स्वादेशी अपनाव विदेशी छोड़ा और खासकर चाइना का जो प्रोडेक्टे चलो अप्लिकेशन हो यह एलेक्ट्रानिक गैजट्स हो उसको लेकर बहिसकार की बाते चल रहे हैं बहुत अच्छी बात है फीचर्स मिल रहे हैं खासकर मोबाइल तो वह क्यों नहीं पर्चेस करेगा वह यह नहीं देखेगा कि यह भारतिय प्रोडेक्ट है या अमेरिकन प्रोडेक्ट है दोस्तो इसके लिए सबसे पहले जरूरी है कि हमारे देश के जो सेलेब्रिटी हैं उनको आगे आना जैसे कि वह पहले करते आएं हैं और खासकर चाइना का जो प्रोडेक्ट है जिसका वो प्रचार प्रचार करते हैं उसको बंद करना चाहिए तब ही हम इस मिसन पर कामयाब हो पाएंगे क्योंकि दोस्तों जो हमारे देश के सेलेब्रिटी हैं उनको फॉलो करने वालों की सं तो फिर यह मुहीम हमारी कमजोर पढ़ जाएगी तो दोस्तों मुझे लिए आसा है कि आप लोगों को यह मैसेज पसंदाया होगा और आप लोग मेरे इस मैसेज को हमारे देश के जो बड़े बड़े सेलेब्रिटीज हैं वहां तक पहुंचाने पर मेरी मदद करेंगे दो दोस्तों आगे बढ़े करें आज के लेटिस्ट न्यूज के बारे में तो दोस्तों यहां पर आज समसिंग ने भारती मार्केट में अपने दो स्मार्टफोन जो मीटरेंज स्मार्टफोन हैं उनको कर दिया है लांच जो पहला उसका नाम कमपनी ने समसिंग गैलक्सी M01 र को प्लब्द होगा इस वीडियो में इस बारे में भी चरचा करने वाला है दोस्तों आगे बाढ़े कर सबसे पहले बात करें इस समसिंग गैलक्सी M01 के डिजाइन के बारे में तो इसके बैक पैनल से करते हैं शुरुआ तो यहां पर आपको 3D कलर फिनीसिंग देखने को मि प्लब्द करवा रही है जिसका बाडी टू डिस्प्ले का जो रेश्यों है 79 परसेंट का है स्मार्ट फोन देखने में मुझे ठीक ठाकी लगता है और यह दोस्तों भारती मार्केट में ब्लैक और ब्लू कलर में पच्चेस करने के लिए उपलब्द होने वाला अगर बात क आपको इस स्मार्ट फोन के अंदर देखने को मिलने वाली है अगर बात करते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में तो कंपनी इसमें आपको कॉलकम स्नेप ड्रेगन 439 उपलब्द करवा रही है जो यह एक उक्टा कोर प्रोसेसर इसकी मैक्समम स्पीट 1.85 गीगा हर्स है इसके से फ्लेक कर पाएंगे और दोस्तों कर बात करें इस स्मार्ट फोन के स्टोरेज वेरियंट के बारे में तो यह भारती मार्केट में एक ही वेरियंट में उपलब्द होने वाला है जहां पर आपको 3GB RAM प्लस 32GB स्टोरेज मिल जाती है जिसको आप SD कार्ड के जरिये बढ़ा तो इसके रियर साइट पर आपको डूल कैमरे देखने को मिलने वाले हैं जो पहला है वो 13MP का इसके साथ आपको 2MP का डेफ्ट सेंसर कमपनी देने वाली है इन कैमरों के साथ आपको LED फ्लेज की सुबधा भी कमपनी उपलब्द करवा रही है अगर बात करते हैं इसके फ्र और दोस्तो इस स्मार्ट फॉन के अंदर कमपनी आपको 4000MAH के एक पाउरफुल बैटरी उपलब्द करवा रही है जो इस स्मार्ट फॉन को पाउर उपलब्द करवाएगी हलाकि दोस्तो इसमें आपको फार्ट्स चार्जिंग की सुबधा नहीं मिलने वाली है अगर बात क पीएस ब्लूटूथ एफम रेडियो जैसे अन्य फीचर आपको इस स्मार्ट फॉन के अंदर देखने को मिलने वाले हैं फाइनली अगर बात करते हैं इस स्मार्ट फॉन की कीमत और उपलब्द के बारे में तो इसकी सेल्फ फिलिफ कार्ड में होने वाली है जहां से आप इस स्मार्ट फॉन को पर्चेस कर सकते हैं अगर बात करते हैं इसके कीमत के बारे में तो दोस्तों यह एक ही स्टोरिज वेरियंट के साथ भारती मार्केट में अभी उपलब्द है और इसकी कीमत कंपणी ने 89999 रुपए रखिये मेरे हिसाफ से दोस्तों इस स्मार्ट भी हो बीचार इस स्मार्ट फॉन को लेकर कर पर नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताईएगा मैं आप लोगों के लिए से वीडियो लेकर आता रहूंगा जैहिंद